इलेक्ट्रिक वाहनों का क्रेज भारत में दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। चाहे बाइक की बात करें या कार की, सभी इस सेगमेंट में एंट्री कर रही हैं। ऐसे में सभी दिग्गज कार निर्माता इस बाज़ार में पकड़ बनाने के लिए दिन रात काम कर रही हैं। अब इस रेस में देश की सबसे सस्ती कार टाटा नैनो पीछे क्यों रहे? हालाँकि यह गाड़ी पूरी तरह से कस्टम मेड है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस कार को Electro Drive Power Train Solutions Private Limited ने मॉडिफाई किया है। तो आइए आपको नए लुक वाली नैनो कार की पूरी जानकारी देते हैं। इससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे YouTube channel Real Auto News को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए, जिससे हमारी कोई भी जानकारी आप मिस ना कर दें। जैसे कि आप जानते ही होंगे कि नैनो एक पेट्रोल कार थी और इसी पेट्रोल कार में लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल कर इसे पूरी तरह से इलेक्ट्रिक कार में मॉडिफाई कर दिया गया है और यह काम इलेक्ट्रा ईवी कंपनी ने किया है। इस कार में 72 वी का बैटरी पैक देखने को मिलेगा। इसकी स्पीड की बात करें तो इस कार को 60 किलोमीटर की स्पीड पकड़ने में 10 सेकंड्स लगते हैं, जिसकी सिंगल चार्ज पर ड्राइविंग रेंज 200 किलोमीटर तक की हो सकती है। बाकी इसके बाकी फीचर्स की बात करें तो इसमें electric power steering, AC, front power window, remote locking system, Bluetooth, multi information display समेत कई खास खूबियाँ देखने को मिल सकती हैं। टाटा मोटर्स का इस कार के बारे में कहना है कि ये रियल कार वाली फील देती है। मॉडर्न ग्राहकों को पर्यावरण के अनुकूल पर्सनल ट्रांसपोर्टेशन मुहैया कराने का प्रयास में किसी भी चीज़ से समझौता नहीं किया गया है। प्राइस की बात करें तो पाँच लाख रुपए तक की प्राइस रेंज में नैनो इलेक्ट्रिक को मार्केट में पेश किया जा सकता है। उम्मीद है नई नैनो की जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी ज़रूर कर दें। धन्यवाद।